तो गाईज हम इसा ऐसा मोटिफाई करेंगे ना पदलब नेक्स लेवल लगेगी दूर से पैसाच जाओ गया तुम ऐसी कर देंगे अपनी टू का सुर्फ दोनों के दोनों कारवन तुम यह चेक करो और यह भी कारवन है और यह भी कारवन है तो हेलो विवर स्यार कैसो फाइनली यार फिट से स्वागत आपका नएसे मस्ते व्लॉग में तो फाइनली काईज यार आज हम करने वाले कुछ मोटिफाई करेंगे ना मतलब नेक्स लेवल लगेगी मतलब जहर लुक देगी और कुछ कर भी दिया तो गाइज हम तुमें दिखाएंगे और कुछ हमारे पार्सल बगेर आयते हैं तो पहले ने अन्बॉक्स करते हैं जितनी बारी कर सकता हूं मैं अपनी डुकासुर को उत्री बारी करूँ क्योंकि यार थोड़ी सी लाइट वेट है दूर से पैचाज जाओ गयार हम ऐसी कर देंगे अपनी डुकासुर पूरी की पूरी मोडिफाई करेंगे चार कुछ अमने प्रोड़क्ट बंगाया थे तो पहले तुम्हें वह प्रोड़क्ट दिखाते हैं गाइस अपनी डुकासुर खड़ी है और भाई कुछ चेंजे दिख रहे होंगे तो गाई तो हम मुगो सब्सक्राइब काफी प्रॉब्लम आ सकती है सब्सक्राइब काई तो यह वाली हमने रेडियेटर ग्रिल मंगाई थी गाईस पहले से खोलते हैं और फिर देखते हैं सबस्ते चीज ना काईस मुझे ना यह लगी ती जो इसके कर वेना मतलब साइट से भाई मतलब जाया पूरी औरेंज और बीच में केटियाम बाइब ब्लयक लागार से लिखखा अब शैट से लगने वाली और अपनी ओट उना सबस्ते लिए तो अधियों और इसके अंधर सम अभी मैटर वाला लगाएंगाय जो मनें मंगाया ए रेसकॉप्स है और पहले हुमें दस नंबर की प्लास्टिक भार निकल जाएगा बस ये कर रहा है तो में बाकी कुछ नहीं करना जैसे नीचे के दो नट खोल लोगे तो उसके बाद ना तुम्हेना यह एक स्टील की मिल जाएगी प्लेट जैसी सबसे पहले यह निकालनी है जैसे तुम खोलते हैं पहला यह आ जाएगा जो हमने वियार 46 लिखवाया और पूरा कारवन करवाया मतलब जो सैट सा लग रहा है बट कुछ बंद है आज फॉर्टी सिक्स और दोनों के दोनों कार्वन है मतलब देखरो क्या सैट लग रहा है और फुछ बंदे ना इसे भी कॉपी कर लेंगे ँछ मेरे स्सॉस्क्रावर ने मुझे बता है कि फुछ बंदे कॉपी कर रहे हैं तो भाई उन्हें करने दो कपि अच्छी बात है कि पत्खर लग जाएगा जो चले जाएगा अब इस पर हम लगाते हैं देख रहो मतलब क्या साइट सा लग रहा है गाइस मतलब मज़ा आने वाला है आई पर राइड इन मांटेंज दिखाते हैं तो में और यहें अग keen डाइड यहां कि Ama इसे फिट कर दिया और अब हम में ऊहीवार होगा दिखाता है दिखाते हैं कर्सक्राइटिन मस्त लग रही हैं तो मैंना खर दिया है इस साइट के एमने वैसी सेम उससाइट होगा तो दिखाना कुछ बनता नहीं है तो मिलते हैं तुम्हें सिद्धा फिट करके गाईज रेडियेटर ग्रेल बी लगा दिया और रेडियेटर के कवर भी लगा दिया प्लास्टिक वाले और फाइनली गाईज अब यह वाली प्ल प्लास्टिक वाले जाएगा तो बहुत अलग अलग रेडियेटर के रहे तो तुम्हें दिखाते हैं पूरी फिट हो चुकी है और अब हमारा रेडियेटर पूरा का पूरा सेफ है गाईज और मतलब भी मस्ताएगा थोड़ा वेट भी ज्यादा हो जाएगा तो अब हम वेट बढ़ाने में लगे हैं वेट घटाना नहीं है गाईज हमें इसका वेट बढ़ाना है जितना बढ़ा सकते है उतना और यह देख रो बट इसे भी कोई क बढ़ाना आए और सब कार बना हमने हेंड गार बन कर दीए सब्सेर यार तम्हें रेडियेटर गेल दिखाते हैं वह कैसे लग रहा है ते फिर मिलते हैं तुम्हें कुछ सिनेमेटिक दिखाते हैं कहीं है जो हम इंजन ओल यूब बगरा यूज करते हैं मोट्यूल डबलूपी सस्पेंशन तो यार यह कुछ ऐसे मोटिफिकेशन किया है और यह भी कार बना है और रेडियेटर ग्रिल देखर हो कैसी मतलब सेट सी लग रही है और नॉर्मल से मोटिफिकेशन अबंड वर्ट बहुत लग रहा है और देख रहो यह पूरे के पूरे काइस अमने सिल्वर कर दिये ग्रेज और यह कारवन एंगाई इधर से carbon है आज यह भी carbon है देख्यों यह carbon है पंट अभी light refract हो रही है इसलिए और इधर से भी देखेजर घ्रिल कैसी लगुरी सेट सी यह देखो सबसे अधाने यह check करो श्टॉक यह बतानी पाँगे कि स्टॉक का या आफ्टर मारकेट है बट्ट है आक्रपाविक का इस टी कर लगाए आपे हमने और पुरा का पुरा कर दिया और यह भी कारवन है और सिगा दीरे-दीरे मिलते रहें और तक यह तेस्टरोल पावर वन अल्टिमेट जो हम यूज कर रहे हैं और डबलोपी के सिस्पेंशन है जो भी हम इंजन ओल यूज कर रहे हैं तो गाइज कुछ ऐसा ऐसा सी सबसे पहले तो गाइज अपने रेडियेटर की प्रोटेक्शन भाई रेडियेटर कहीं डूड या लॉंग राइट पे तो पत् अब चर्डश लगा दिए और रेडियेटर की लगा दिए और रेडियेटर कैसी लग रहे हैं कमेंट करके बताना और कुछ फोटोस भी क्या यह इंगा ने तो तुम्हें इस्टाग्राम का लिंक मिल जाएगा कमेंट सेक्शन में और डिस्क्रिप्शन में तो जाके फॉलो और तब तक के लिए बाए बाए और लाइक से सब्सक्राइब कमेंट सब कुछ करते और प्यार दिखाओ जल्दी से तभी हम नेक्स रीडियो जल से जल आने की कोशिश करेंगे और मतलब मोडिफिकिसन करते रहेंगे काई ऐसी होगी नहीं अपने चमोली डिस्टिक में और रायवाले में तो भाई ऐसी डुका सुर बना देंगे हम आल इन वन उत्रागंड ऐसी कर देंगे गाईज हम बाकी बाहर का मुझे नहीं पता बट मेरी नजरों में तो एक ही रहेगी तो फ कर दो